बॉलीवुड इंडस्ट्री से हाल ही में एक बेहद दुखद खबर सामने आई है। फिल्म दंगल में आमिर खान की छोटी बेटी जूनियर बबीता फोगाट का रोल अदा करने वाली suhani bhatnagar का 19 साल की उम्र में निधन हो गया। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक सुहानी पिछले कुछ समय से दिल्ली के एम्स अस्पताल में भर्ती थी। कुछ दिन पहले ही उनके पैर में फ्रैक्चर हुआ था, जिसके इलाज के लिए वो दवाइयां ले रही थी। हालांकि उन दवाइयों के रिएक्शन से सुहानी की पूरी बॉडी में पानी भर गया और इसी रिएक्शन के चलते शुक्रवार शाम उन्होंने दुनिया को अलविदा कह दिया। आज यानी शनिवार को सेक्टर 15 फरीदाबाद के अजरौंदा शमशान घाट में सुहानी का अंतिम संस्कार किया जाएगा। बता दें कि शरीर में पानी भर जाने की स्थिति को मेडिकल भाषा में वाटर रिटेंशन कहा जाता है। आइए जानते हैं कि किस स्थिति में ये परेशानी लोगों को घेर सकती है, साथ ही वाटर रिटेंशन होने पर शरीर में किस तरह के लक्षण नजर आते हैं। आसान भाषा में समझें तो वाटर रिटेंशन एक ऐसी स्थिति है जिसमें पीड़ित के शरीर के आंतरिक भागों, सर्कुलेटरी सिस्टम या टिश्यूज में पानी भर जाता है। वहीं हेल्थ एक्सपर्ट बताते हैं कि ये समस्या पुरुषों के मुकाबले महिलाओं में अधिक देखने को मिलती है। suhani bhatnagar को दवाइयों के रिएक्शन के बाद वाटर रिटेंशन की स्थिति से 2-4 बार होना पड़ा था। हालांकि इससे अलग हार्मोनल परिवर्तन, पीसीओएस, पीसीओडी, किडनी से जुड़ी परेशानी होने पर या गर्भावस्था के दौरान भी महिलाओं में ये समस्या बढ़ सकती है। बात करें लक्षण की तो वाटर रिटेंशन की स्थिति में पीड़ितों के पैर में सूजन रहना, पैर लटकाकर बैठने पर पैरों का सूज जाना, टखनों में सूजन होना, फूली हुई उंगलियां, पेट में भारीपन महसूस होना, अचानक वजन का बढ़ जाना, त्वचा में खिंचाव और स्किन का लाल पड़ जाना, भूख ना लगना आदि लक्षण नजर आ सकते हैं। ऐसे में समय रहते इन लक्षणों को पहचान कर हेल्थ एक्सपर्ट से सलाह लेना बेहद जरूरी है।